ओके, तो लास्ट क्लास में हम लोगों ने इलेक्ट्रिसिटी और मैग्नेटिज्म का जो क्लास नंबर सिक्स था उसको डिस्कस कर रहे थे और हमारा आज का जो क्लास है ये क्लास नंबर सेवन है, ठीक है। तो आज के क्लास में जो हमारा इसका जो न्यूमेरिकल रह गया उसको यहाँ पे देखेंगे कि क्वेश्चन किस तरह से इसमें पूछा जा रहा है, ठीक है। पिछले क्लास में हमने सेल का आंतरिक प्रतिरोध के बारे में, ठीक है, विशिष्ट जो चालकता है उसके बारे में, कंडक्टिविटी जो होती है चालकता उसके बारे में, ठीक है, और जो है प्रतिरोधों का संयोजन किस तरह से होता है, पैरेलल में सीरीज में किस तरह से होता है, ठीक है, उसका फार्मूला क्या होता है, इसके बारे में हम लोग वहाँ पे देखे थे, ठीक है। आज के क्लास में इसका जो है न्यूमेरिकल हम यहाँ पे देखते हैं, जो न्यूमेरिकल इससे देखिए यहाँ पे आपका देखिए क्वेश्चन दिया गया है कि किसी चालक तार से 10 एम्पियर की धारा इतना सेकेंड तक प्रवाहित होती है, यदि चालक जो तार का जो विभवांतर है वो 15 वोल्ट हो तो किए गए कार्य की गणना करिए। देखिए तो इसके लिए हम इसका जो अभी कॉन्सेप्ट यहाँ पे देखे नहीं है, नेक्स्ट क्लास में इसका कॉन्सेप्ट देखेंगे। W G to V into Q, ठीक है, ये आपका फार्मूला होता है, ये आपका किया गया कार्य होता है, ठीक है, किया गया कार्य, ठीक है। और ये जो आपका वी होता है ये क्या होता है, विभवांतर होता है, ठीक है, विभवांतर होगा, ये आपका आवेश होता है, ठीक है, ये आपका आवेश होता है। अब देखिए यहाँ पे क्या करेंगे, एक फार्मूला पर Q equals to I into T, यहाँ पे इसको देखे हम Q equals to I into T, ठीक है। अब इसी हिसाब से अब क्या करेंगे, यहाँ पे W equals to जो V into Q है तो इसको कैसे लिख सकते हैं, V into I into T, ये लिख सकते हैं, ठीक है, इसको लिख सकते हैं आप। अब देखिए यहाँ पे जो V की जो वैल्यू है कितना है, पंद्रह वोल्ट है, यानी कि जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो W equals to कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा पंद्रह इंटू आई कितना है यहाँ पे दस एम्पियर है और टाइम कितना है दस सेकेंड, ठीक है। जब आप इसको गुणा करेंगे तो ये हंड्रेड इंटू फिफ्टीन कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा वन फाइव डबल जीरो, यहाँ पे आपका जूल आ जाएगा, ठीक है। इसका आंसर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा option number A one five double zero joule, ठीक है, पंद्रह सौ जूल यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। तो ये इसका क्वेश्चन था और ये आपका जो है कॉन्सेप्ट यहाँ पे है, ये इसका मतलब फार्मूला है, इस पर आप सॉल्व करेंगे, ठीक है। इसको हम आगे देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे अगला क्वेश्चन है आपका, देखिए अगला क्वेश्चन दिया गया किसी चालक का विभवांतर दो बिंदुओं के बीच इतना वोल्ट है, ठीक है, यदि चार एम्पियर की धारा उससे प्रवाहित होती है तो उसमें प्रतिरोध ज्ञात करिए, ठीक है। तो इसके लिए हमने ऑलरेडी एक फार्मूला का पहले से देखा है कि V equals to I into R, ठीक है, ये फार्मूला आपको पता ही होगा, तो ठीक है। तो ये आपका विभवांतर यहाँ पे धारा, विद्युत धारा यहाँ पे ये आपका प्रतिरोध, तो प्रतिरोध पूछ रहा है तो इसके लिए आर जब निकालेंगे कितना हो जाएगा, वी बाई आई हो जाएगा, आर कितना हो जाएगा, वी बाई आई। अब देखिए वहां पे जो वी है, जो वी का वैल्यू कितना दिया गया, ये दिया गया आठ वोल्ट, ठीक है, आठ वोल्ट वी का दिया गया। उसके बाद चार एम्पियर यानी धारा का वैल्यू कितना दिया गया यहाँ पे चार एम्पियर, ठीक है, विद्युत धारा का वैल्यू चार एम्पियर। अब आर निकालेंगे तो देखिए आर जब निकालेंगे यहाँ पे तो देखिए वी कितना है, यहाँ पे आठ दिया गया, आई, आई की वैल्यू कितना दिया चार, तो कितने के कितना हो जाएगा दो, ठीक है। यहाँ पे आर जो होता है प्रतिरोध का मात्रा कितना होता है दो ओम हो जाएगा, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा दो ओम, ठीक है। लेकिन आप यहाँ ऑप्शन में देखेंगे तो यहाँ बयालीस दिया, लिखिए ये, ये ओम है, ठीक है, ये थ्री ओम है, फिर यहाँ दो ओम है, फिर यहाँ पे एक ओम है, ठीक है। गलती से थोड़ा मिसप्रिंट हो गया तो इसको थोड़ा सा सुधार लीजिएगा। तो इसका आंसर कितना हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा दो ओम, ठीक है। यहाँ पे ये दो दो नहीं है, यहाँ पे दो ओम होगा, ठीक है। तो इस तरह से इसका आंसर हो जाएगा दो ओम, ठीक है। तो इसको आप देखिएगा, आप ये इसका जो फार्मूला है V equals to I into R, इसको हम पहले मतलब पिछले क्लास में भी देख चुके हैं। देखिए यहाँ पे आपकी क्वेश्चन दिया गया है, ये आपका चालकता के बारे में, और कि दिया गया किसी चालक की प्रतिरोध इतना दिया गया, ठीक है। तो चालकता ज्ञात करिए, ठीक है। तो चालकता के बारे में हम वहां पे देखे थे कंडक्टिविटी की क्या होता है, तो जी is equals to कितना होता है, G equals to one by R होता है, ठीक है। ये आपका यहाँ पे ये आपका चालकता होता है, ठीक है, चालकता, ठीक है। जितना भी हमने कॉन्सेप्ट देखा है वहाँ पे कॉन्सेप्ट को ध्यान से आप पढ़िए, पीडीएफ उसका डिस्क्रिप्शन में हम दे दिए हैं लगभग सारे जो भी क्लास हुआ है, तो वहाँ पे कॉन्सेप्ट ध्यान से पढ़िएगा। वहाँ पे इस तरह की चीज़ें हम बताए हैं, G equals to one by R होता है, ठीक है। उसी पर यहाँ पे आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा, इसी तरह से आपको एग्जाम में भी क्वेश्चन देखने को मिलेगा। तो ये आपका क्या हो जाएगा, चालकता हो जाएगा। तो जब जी निकालेंगे कितना हो जाएगा, वन बाई यहाँ पे आर की वैल्यू कितनी है, यहाँ पे वन हंड्रेड हो जाएगा। अब इसका जो भाग देंगे तो कितना हो जाएगा, पॉइंट जीरो वन यहाँ पे कितना हो जाएगा, यहाँ पे महो हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपका पॉइंट जीरो वन महो हो जाएगा। तो कितना ऑप्शन नंबर डी है, ये आपका पॉइंट जीरो ओ, जीरो वन यहाँ पे इसका यूनिट होता है, ठीक है। इस चीज़ को भी आप वहाँ पे देखे होंगे पिछले क्लास में जो हम बताए थे चालकता के बारे में, तो इसका यूनिट है, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा पॉइंट जीरो वन, इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। आगे देखिए, देखिए अगला क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है कि एक चालक तार में जिसका प्रतिरोध कितना है, साठ ओम है, और जिससे क्या होता है दो मिली एम्पियर दिया गया है, ठीक है। यहाँ पे आपको ध्यान देना है कि जो आपको धारा दिया गया है ये मिली एम्पियर में देखिए एक एम्पियर होता है, ठीक है, एक एम्पियर दिया गया था, एक होता है मिली एम्पियर जो कि यहाँ पे है मिली एम्पियर, इससे भी नीचे जो होता है वो होता है माइक्रो एम्पियर, ठीक है, माइक्रो एम्पियर होता है, ठीक है। इसका जो वैल्यू होता है ten to power minus three होता है, इसका कितना होता है ten to power minus six होता है, ठीक है। ये तो आपको एम्पियर में होता है। तो वहां पे देखिए इसे दो एम्पियर दिया गया तो आप क्या करेंगे, इससे छोटा होता है यानी कि दो इंटू कितना होगा, ये दो इंटू माइनस थ्री हो जाएगा, ठीक है। ये आपका मिली एम्पियर, एक माइक्रो एम्पियर, तो ये आपका आई का वैल्यू यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। इसी तरह से आपका आई ये है, आपका दिखे आर की वैल्यू कितना दिया गया, साठ ओम दिया गया है, ठीक है, साठ ओम। तो V और I और R के बीच में relation V is equal to I into R, तो यहाँ पे V पूछ रहा है तो I कितना हो जाएगा दो into ten to power minus three, और R का वैल्यू यहाँ पे दिया गया है सिक्सटीन, तो ये आपका हो जाएगा सिक्स सिक्सटीन इंटू टू, ये हो जाएगा वन ट्वेंटी, ठीक है, और इंटू ये हो जाएगा ten to power minus three. तो यहाँ पे V की वैल्यू कितनी आ जाएगी, ये आप करेंगे, देखिए ये ten to power minus three है, यानी इसका मतलब ये है वन बाई अगर वन थाउजेंड आप करेंगे यहाँ पे तो ये इसको इसका वैल्यू ये हो सकता है, ठीक है। इसे आपको इस, इसको ऐसे लिखिए चाहे इसको ऐसे लिखिए, तो ये आपका वैल्यू आ जाएगा।
तो हम कर सकते हैं कि 120 ट्वेंटी इंटू वन बाई वन thousand इस तरह से कर सकते हैं। एक जीरो से एक जीरो काट देंगे तो कितना आ जाएगा, ये जाएगा ट्वेल्व बाई वन हंड्रेड। अब इसको जो आप भाग देंगे तो कितना आ जाएगा, पॉइंट वन टू वोल्ट यहाँ पे आपका आंसर आ जाएगा, पॉइंट वन टू वोल्ट यहाँ पे आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है, जो कि कितना दिया गया, ऑप्शन नंबर ए दिया गया है, ठीक है। तो आपको थोड़ा सा आपको यहाँ पे जो आपका देखिए यहाँ पे अगला क्वेश्चन आपको दिया गया है कि एक चालक तार का प्रतिरोध कितना दिया गया, दस ओम दिया गया, ठीक है। फिर यहाँ पे आर की जो वैल्यू है ये आपका कितना दिया गया है, दस ओम दिया गया, ठीक है। अब बोला जा रहा है कि जिसे खींचकर दो गुना लंबा किया जाता है, ठीक है, तो नया प्रतिरोध बताना, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए एक फार्मूला आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आर टू इक्वल्स टू ये होगा। देखिए पहले तो आपको आर वन ये दिया गया है, ठीक है, और आपको यहाँ पे आर वन दे दिया गया है, तो are to क्या करेंगे, वहाँ पे इसको खींच कर दो गुना किया जाता है, यानी कि यहाँ पे आपको एन स्क्वायर और इंटू यहाँ पे आर वन करना है, ठीक है, एन स्क्वायर इंटू आप आर वन कर देंगे, ठीक है, तो आपका आंसर यहाँ पे निकल जाएगा, ठीक है। तो are to जो है कैसे करेंगे, यहाँ पे एन की वैल्यू कितना है, दो गुना किया जाता है, यानी कि यहाँ पे दो का स्क्वायर करेंगे और इंटू आर वन कितना है, दस है, तो ये कितना हो जाएगा, फोर इंटू टेन, तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा चालीस, चालीस ओम यहाँ पे आपका निकल के आ जाएगा are to की वैल्यू, ठीक है। तो इसका आंसर जो होगा ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए चालीस ओम, ठीक है। तो इस तरह से आप इस फॉर्मूले पर सॉल्व करके इसको आसानी से निकाल सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, देखिए अगला क्वेश्चन आपको दिया गया है यहाँ पे कि निम्नलिखित में से कौन सी युक्ति विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में आपका यहाँ पे परिवर्तित करता है, विद्युत को यांत्रिक ऊर्जा में कौन सा परिवर्तित करता है, ठीक है। तो डायनेमो देख लीजिए यहाँ पे, ठीक है, इसके बाद से ट्रांसफार्मर है, तीसरा आपका विद्युत मोटर है और चौथा आपका प्रेरक इंडक्टर है, ठीक है। तो विद्युत से आपको जब जब देखेंगे विद्युत से आपको यहाँ पे यांत्रिक ऊर्जा में, तो ये क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा विद्युत मोटर, ठीक है। इसमें आप इलेक्ट्रिक एनर्जी देता है तो क्या करता है, ये मैकेनिकल में चेंज करता है, ठीक है। तो इसका ऑप्शन नंबर हो जाएगा विद्युत मोटर। और एक चीज और है, विद्युत जो मोटर होता है ये फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम पर काम करता है, ठीक है, फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम पर ये काम करता है, फ्लेमिंग के बाएं हाथ, ठीक है। तो इस चीज को भी आप याद रखिएगा, ठीक है। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा विद्युत मोटर, जो कि विद्युत से आपको मैकेनिकल यांत्रिक में चेंज करता है। अगला क्वेश्चन है आपका कि लाउड स्पीकर में ऊर्जा का परिवर्तन कैसे होता है, ठीक है। तो इसका देखिए ऑप्शन नंबर ए है ध्वनि से यांत्रिक तत्पश्चात विद्युत ऊर्जा में होता है, option number A. Option number B है कि विद्युत से यांत्रिक तत्पश्चात ध्वनि ऊर्जा में होता है, ठीक है, विद्युत से यांत्रिक, ठीक है, विद्युत से यांत्रिक तत्पश्चात ध्वनि ऊर्जा में, ठीक है। तो ये आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा, जो लाउड स्पीकर में जो ऊर्जा का परिवर्तन इस तरह से होता है, ठीक है। तो इस चीज को भी आप याद रखिए, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है कि माइक्रोफोन में ऊर्जा का परिवर्तन किस किस तरह से होता है, ठीक है। तो देखिए पहला आपको दिया गया ऑप्शन नंबर ए ध्वनि से यांत्रिक तत्पश्चात विद्युत ऊर्जा में यहाँ पे माइक्रोफोन में ऊर्जा का परिवर्तन होता है, ठीक है। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा, माइक्रोफोन में ऊर्जा का परिवर्तन, ठीक है। और माइक्रोफोन का आविष्कार किसने किया था, माइक्रोफोन का यहाँ पे आविष्कार जो होगा उनका नाम है, ठीक है, माइक्रोफोन का ये है इनका नाम एगली, एगली एगली यहाँ पे बर्लिनर, बर्लिनर, ठीक है, एगली बर्लिनर ने इसका जो है आविष्कार किए थे माइक्रोफोन का, ठीक है, जिसका उपयोग किसमें, टेलीफोन और ट्रांजिस्टर में भी इसका यूज किया जाता है, ठीक है। तो इस तरह से आपको ये भी आपको जानकारी होनी चाहिए कि किसने आविष्कार किया था और इसका क्या हो जाएगा, ध्वनि से यांत्रिक तत्पश्चात विद्युत ऊर्जा में किया जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए आपका यहाँ पे, अगला अगला आपका यहाँ है क्वेश्चन कि यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में यहाँ पे परिवर्तन करने वाली युक्ति कहलाती है, ठीक है। तो यांत्रिक को विद्युत में जो परिवर्तित करती है, इसमें देखिए पहला विद्युत सेल है, देखिए ये, ये रासायनिक से विद्युत करती है, ये आपको विद्युत से विद्युत करती है। यहाँ पे देखिए डायनेमो है, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो डायनेमो होता है ये इसका सही आंसर होगा कि आपको विद्युत ऊर्जा से सीधे आपकी यहाँ पे यांत्रिक ऊर्जा से आपको विद्युत ऊर्जा में चेंज करेगी, ठीक है। और ये जो डायनेमो होता है ये क्या करता है कि जो यहाँ पे जो ये आपको होती है, ये क्या होता है कि फैराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण जो सिद्धांत होता है फैराडे, ठीक है, फैराडे यहाँ पे फैराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण, ठीक है, विद्युत, ठीक है, विद्युत चुंबकीय प्रेरण जो होता है उसके उस पे आपका ये कार्य करता है, चुंबकीय प्रेरण सिद्धांत पे कार्य करता है, ठीक है, सिद्धांत पे ये कार्य करता है डायनेमो, ठीक है। तो इस चीज को भी आप याद रखें कि फैराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पे ये कार्य करता है, ठीक है। और ये क्या करता है, आपको यांत्रिक से विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है, ठीक है, इस चीज को याद रखिएगा। देखिए अगला क्वेश्चन आपको दिया गया है कि ट्रांसफार्मर द्वारा होता है, ठीक है, यहाँ ट्रांसफार्मर द्वारा क्या होता है, तो ये आप देखेंगे डीसी वोल्टता का उच्चतम यानी अपचयन करता है, तो ये तो नहीं होगा, ठीक है। इसके बाद से है आपका विद्युत उत्पादन होता है। तीसरा है एसी वोल्टता का उच्चतम जो है अपचयन होता है, तो एसी वोल्टता का उच्चतम अपचयन होता है, ये इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। और चौथा एसी की डीसी से परिवर्तन, ये तो नहीं होगा, यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, एसी जो आपका एसी के वोल्टता का उच्चतम या आप उसको अपचयन भी बोलते हैं, ठीक है, तो इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है। देखिए अगला क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है कि डीसी की अपेक्षा एसी के लाभ यह है कि, ठीक है, तो डीसी और एसी के बारे में पढ़े थे। देखिए एक होता है यहाँ पे एसी, एक होता है डीसी, ठीक है। ये क्या होता है आपका, इसको बोलते हैं प्रत्यावर्ती धारा, प्रत्यावर्ती धारा, ठीक है, प्रत्यावर्ती धारा, ठीक है, इसको अल्टरनेटिव करंट भी बोलते हैं। ये आपकी दिष्ट धारा होती है, ठीक है, दिष्ट धारा, ठीक है, ये होता है डायरेक्ट करंट, ये आपका अल्टरनेटिव करंट। तो इसमें क्या होता है समय के साथ में, इसमें जो समय के साथ में क्या होता है, धारा क्या होती है, चेंज होती रहती है, धारा जो है चेंज करती रहती है। अगर इस तरह से है, ये आपका टाइम है, इधर आपका धारा है, तो कभी इस तरह से जाएगी फिर इस तरह से जाएगी, ठीक है, ये आपकी चेंज होती रहती है, ठीक है। लेकिन इसमें क्या होता है, आपको चेंज नहीं होता है, ठीक है, इसमें इसी तरह यही होता है आपका, ठीक है। तो इसमें क्या करा कि इसमें क्या होता है, तो इसमें इसमें अपेक्षाकृत अधिक ऊर्जा होती है, ठीक है। तो इसमें डीसी का अपेक्षा एसी में क्या होती है, अधिक ऊर्जा होती है। दूसरा है आपका इसमें वोल्टता के उतार चढ़ाव नहीं होते हैं, ठीक है, इसमें तो होते हैं, लेकिन इस, इसकी जनन उत्पादन ला, लागत क्षमता कम आती है, ये भी गलत है। यहाँ पे देखिए ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, या कम ऊर्जा की हानि के साथ क्या होगी, लंबी दूरी तक संतरित की जा सकती है, ठीक है। तो एसी की क्या खासियत है कि कम ऊर्जा हानि के साथ क्या होती है, लंबी दूरी तक संतरित इसको की जा सकती है, ठीक है। तो ये आपका एसी का था, एसी का, इसमें डीसी का अपेक्षा एसी का लाभ था, ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला देखिए अगला आपका है कि विद्युत परिपथ में फ्यूज का कार्य होता है। देखिए ये क्या करता है, यहाँ पे बिजली के झटके को बचाना, धारा के प्रवाह को नियमित करना। यहाँ पे है आपका कि अतिभार, ओवरलोडिंग या लघु पधन की स्थिति में परिपथ को भंग करना है। ये आपका जैसा ये आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। जैसे कि मान लीजिए ज़्यादा उस पर लोड आता है तो क्या करता है वो, मतलब भंग हो, भंग कर देता है, टूट जाता है, ठीक है। इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है, विद्युत परिपथ में फ्यूज का कार्य। अगला देखिए यहाँ पे कि विद्युत विद्युत परिपथ में फ्यूज का कार्य, देखिए फिर से वही आ गया, वही क्वेश्चन है यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे रिपीट हो गया। अगला देखिए अगला क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है कि विद्युत परिपथ में फ्यूज को क्या किया जाता है, ठीक है। तो विद्युत परिपथ में फ्यूज को क्या किया जाता है, ऑप्शन नंबर ए इसका हो जाएगा, गर्म तार में इसको लगाया जाता है, गर्म तार में फ्यूज को लगाया जाता है, ठीक है। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। और क्या होता है, विद्युत जो फ्यूज होता है इसमें क्या होता है, इसका जो प्रतिरोध होता है यानी कि प्रतिरोध उच्च होता है, ठीक है, और गलनांक निम्न होता है, ठीक है। जो गलनांक इसका होता है वो आपका निम्न होता है, ठीक है। तो इस चीज़ को आप याद रखिएगा। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए, गर्म तार में लगाया जाता है, ठीक है। अगला देखिए, देखिए यहाँ पे अगला क्वेश्चन आपका दिया गया है कि 750 वाट अंकित विद्युत स्त्री में इतना वोल्ट पर प्रवाहित धारा होगा, ठीक है। तो एक फार्मूला होता है उसको हम आगे क्लास में देखेंगे, अभी देखे नहीं है। इसके लिए देखिए यहाँ पे P equals to V into I, ये आपका फार्मूला होता है, ठीक है। तो इस पर हम सॉल्व करेंगे। देखिए यहाँ पे जो P होता है यहाँ पे, तो ये आपका जो P का वैल्यू है 750 वाट, यानी P का वैल्यू कितना दे दिया है, 750 वाट दिया गया है, ठीक है। और देखिए यहाँ पे इसका इतना वोल्ट दिया, यानी V का वैल्यू कितना दिया, 220 वोल्ट। और यहाँ पे धारा पूछा रही है, I की वैल्यू पूछ रहा है, तो I कितना हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा P बाई वी, ये I हो जाएगा। तो P का वैल्यू कितना दिया, 220 वोल्ट, और ये हो जाएगा आपका यहाँ 750, ठीक है। तो इससे इसे आप काट देंगे, अब इसका भाग देंगे तो कितना हो जाएगा, 22 में सर 75 से यहाँ तक भाग देंगे तो कितना आ जाएगा, 3.14 यहाँ पे आपका आ जाएगा, ठीक है। Three point sorry three point four one यहाँ पे इसका आंसर आ जाएगा, 3.4 एम्पियर ये आ जाएगा, ठीक है। इसको आप भाग देकर देखेंगे तो 22 में मतलब 75 से तो 3.141 इसका एम्पियर इसका आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो ये था आपका ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर, ठीक है। कैसा लगा, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको आज का अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब लाइक शेयर करिए, ठीक है। और इसका जो नेक्स्ट पार्ट जो कॉन्सेप्ट रह गया उसको हम नेक्स्ट क्लास में देखेंगे, ठीक है। तब तक थैंक यू सो मच।